खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Time 24 News और मैं हूं आपके साथ दीपक। कोरोना महामारी के बीच पूरे देश में तालाबंदी कर दी गई। ऐसे में तमाम Corona warriors को सराहा गया, वो चाहे स्वास्थ्यकर्मी हो या पुलिसकर्मी या फिर सफाई कर्मचारी। लेकिन समाज का एक तबका ऐसा भी था जिसने अपनी जान जोखिम में डालकर दिलो जान से लोगों की मदद की, लेकिन कोरोना योद्धा के तौर पर उन्हें वो श्रेय नहीं दिया गया जिसके वो हकदार हैं। हम बात कर रहे हैं तमाम सरकारी स्कूलों के अध्यापकों की, जिन्होंने सरकार के आदेशों का पालन करते हुए एक योद्धा की तरह लोगों की मदद की। कैसे, जरा देखिए।
ना ही इनको ट्रेनिंग दी गई, सीधा कह दिया गया कि जाओ करो। इन सब लोगों को भी सैल्यूट करता है देश।
यही रही कि मतलब सभी लोगों के नाम उसमें Corona warriors में आए, लेकिन टीचर का कहीं ये Corona warriors में नाम नहीं आया। काफ़ी चुनौतियों का सामना मतलब अध्यापकों ने किया है।
जिन्होंने काम नहीं किया वो श्रेय ज़्यादा ले रहे थे और जिन्होंने किया उनको कईयों को बिल्कुल ही नहीं पूछा गया।
कहना चाहूँगा कि जब सभी का नाम इसमें आ रहा था तो उसमें जो है अध्यापकों का नाम भी इसमें जोड़ना जाना चाहिए था।
खतरे में। मैंने यही महसूस किया कि इन लोगों ने सफ़र किया है, काफ़ी सफ़र किया है।
देश में महीनों चले लॉकडाउन के दौरान तमाम Corona warriors को सर्टिफिकेट दिए गए, उन्हें सराहा गया, उन्हें सम्मानित किया गया। लेकिन देश के भविष्य को दिशा देने वाला शिक्षक, जिसने सरकार के आदेशों का पालन किया और अपनी जान की परवाह किए बगैर लाखों लोगों की भूख प्यास मिटाई, उनका ना तो कहीं नाम लिया गया और ना ही जिक्र हुआ। Corona काल में लोगों की मदद करते हुए कई टीचरों ने अपनी जान की आहुति तक दे दी, लेकिन उनकी शहादत को दरकिनार कर दिया गया। MCD स्कूलों के एक Inspector ने बताया कि वो कैसे Corona काल में अपनी टीम के साथ जरूरतमंदों और बेसहाराओं का सहारा बने। कोरोना महामारी के बीच कई महीने का लॉकडाउन लगाया गया और इस लॉकडाउन के बीच तमाम Corona warriors ने लोगों की सेवा की, चाहे वो पुलिसकर्मी हो, चाहे पत्रकार हो, चाहे डॉक्टर्स हों, और इसके साथ साथ ही Teachers भी वो Corona warriors थे जिन्होंने सरकार के आदेशानुसार Schools में जो है खाना वितरण किया, तमाम चीज़ों का वितरण किया, और लेकिन उनका कहीं जिक्र नहीं किया गया। मेरे साथ MCD स्कूल के Inspector हैं, उनसे बात करेंगे और पूछेंगे कि किस तरह से उन्होंने Corona worrier के तौर पर काम किया है लॉकडाउन के बीच। सर, क्या कहेंगे, तमाम Corona warriors रहे हैं और आप एज ए टीचर किस तरह से आपने लोगों की सेवा की है सरकार के आदेशों के अनुसार?
ऐसा है जैसा कि हमें आदेश मिला सरकारी कि भाई हमारे स्कूलों में, मैं वेस्ट जोन से, वेस्ट जोन में स्कूलों में जो है दिया गया कि आपके यहाँ पर ड्राई राशन बटेगा। ड्राई राशन के साथ साथ हमारे यहाँ पर जो है पका हुआ भोजन वो भी लोगों को बांटा गया और हर स्कूल में कहीं पे पाँच हज़ार, कहीं दो हज़ार, कहीं एक हज़ार, कहीं पाँच सौ लोगों को खाना वितरित किया गया। उसके लिए आ, हमारे टीचरों ने बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा लिया। लेकिन एक बात यही रही कि मतलब सभी लोगों के नाम उसमें Corona warriors में आए, लेकिन टीचर का कहीं ये Corona warriors में नाम नहीं आया, जबकि उन्होंने एक योद्धा के तौर पर बहुत अच्छा वर्क किया है।
लॉकडाउन में हमेशा चार महीने से तीन महीने से लगातार वो वर्क करते चले आ रहे हैं। इसी पीरियड में लोगों को मैंने अपने पर्सनल तौर पर उनको मास्क, सैनिटाइज़र, ग्लव्स वगैरह ये प्रोवाइड कराए, जिससे को उनको कुछ इससे राहत मिल सके।
सर, कोरोना महामारी का दौर था, संक्रमण फैलने का ज़्यादा खतरा था, तो कितनी चुनौतियाँ जो है Teachers के सामने आई इस दौरान जब स्कूलों में बुलाकर लोगों को खाना बांटा गया, सामान बांटा गया?
ऐसा है, काफ़ी चुनौतियों का सामना मतलब अध्यापकों ने किया है, क्योंकि लोग जो वहाँ पर आ रहे थे वो काफ़ी, उनमें ऐसा भी हो सकता था कि कोई संक्रमित हो, लेकिन उसको ध्यान में रखते हुए सोशल डिस्टेंस का पूरा पालन किया गया और उनको जो है टाइम, सुबह टाइम पे और शाम को टाइम पे खाना वितरित कराया गया, जिसमें कुछ लोग मतलब हमारे सिविल डिफेंस के लोग थे, उन्होंने भी सहयोग किया अध्यापकों के साथ।
और कितने महीने तक आपने आपने और आपके स्टाफ ने जो है लोगों को खाना बांटा और क्या-क्या सामान जो है बांटा जाता था?
आ, इसमें ऐसा था, जो पका हुआ भोजन था उसमें तो दाल चावल, सावर चावल और कढ़ी चावल, इस तरह का खाना दिया गया था। साथ ही स्कूलों में जो है ड्राई राशन भी बांटा गया, जिसमें गेहूं और चावल जो है एक यूनिट पे चार किलो गेहूं, एक किलो चावल ये दिया गया, और जिसकी जितनी यूनिट थी वो उतना वहाँ से लेके गया।
तो जिस तरह से जान जोखिम में डालकर आपने देश की सेवा की, जनता की सेवा की, तो आप चाहते हैं कि सरकार कहीं ना कहीं श्रेय दे Teachers की जो कैटेगरी है उनको भी?
हाँ बिल्कुल, मैं ये कहना चाहूँगा कि जब सभी का नाम इसमें आ रहा था तो उसमें जो है अध्यापकों का नाम भी इसमें जोड़ना जाना चाहिए था।
लॉकडाउन के बीच सरकार ने अध्यापकों की ड्यूटी स्कूलों में खाना बांटने में लगा दी, लेकिन तारीफें हुई राजनीतिक पार्टियों के कार्यकर्ताओं की। अध्यापकों को उस सम्मान से वंचित रखा गया जिसके वो असली हकदार थे। Bhagat हॉस्पिटल के Dr CM Bhagat ने बताया कि देश के शिक्षक ने कोरोना काल में कितना बड़ा रिस्क लिया। देश में चल रहे लॉकडाउन के बीच कोरोना वॉरियर के तौर पर Teachers ने जो कंट्रीब्यूशन दिया है उसमें Dr CM Bhagat का क्या कहना है, कितना खतरा था उनको, कितनी चुनौती थी और कितना नुकसान हुआ है, ये हम आज उनसे पूछेंगे। सर, क्या कहेंगे जिस तरह से Teachers ने आगे बढ़कर लोगों की हेल्प की है, सरकार के आदेशों का पालन किया है, उनको कितना बड़ा खतरा हो सकता था, इसको कितना बड़ा खतरा हुआ है?
ये news 24 के माध्यम से मैं कहना चाहूँगा कि देखिए, इस त्रासदी में लोगों ने काम किया, बहुत सारे लोगों ने काम किया, कुछ के नाम आए सामने, कुछ के नहीं आए, कुछ ने अपनी फ़ोटो लगाई, कुछ ने टांगे, कुछ ने सर्टिफिकेट बांटे इधर उधर, जिन्होंने काम किया था या नहीं किया था, एन जी ओज़ को दिखाने के लिए और ये वो। तो एक अजीब सी स्थिति थी कि लोग जिन्होंने काम नहीं किया वो श्रेय ज़्यादा ले रहे थे और जिन्होंने किया उनको कईयों को बिल्कुल ही नहीं पूछा गया, खतरे भी उठाए। अभी जो Teachers वाला काम था, इस वक्त जब ये इनको काम दिया गया, ये लॉकडाउन के शुरू होते ही, ये इनको भी नहीं मालूम था कि बीमारी किस तरह की है, ना ही इनको ट्रेनिंग दी गई, सीधा कह दिया गया कि जाओ करो, एक सरकारी नौकरी है, आदेश है और करो। अब उसमें इन लोगों को काफ़ी रिस्क उठाना पड़ा, क्योंकि जो क्राउड था वो भी सुन नहीं रहा था, और क्योंकि जब मुफ्त की चीज़ मिलती है कोई या बट रही होती है तो भीड़ एकदम लुट के पड़ती है कि पता नहीं कब ख़त्म हो जाएगी।
तो रिस्क तो इन Teachers ने बहुत उठाया है, क्योंकि ना तो क्राउड सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो कर रहा था बार बार कहने के बावजूद, और Teachers भी इनको क्योंकि मालूम नहीं था तो बांटते हुए काफ़ी क्लोज कांटेक्ट हो जाता था देने वाले के साथ। और मैंने यही महसूस किया कि इन लोगों ने सफ़र किया है, काफ़ी सफ़र किया। इनमें से बहुत सारे लोग बीमार पड़े हैं और जहाँ तक मुझे खबर मिली एक डेथ भी हुई है टीचर की कोरोना इन्फेक्शन से ही। तो अब देखिए वो नौकरी कर रही थी, उसको ये उसके काम का हिस्सा नहीं था, पर वो जैसे आदेश हुए तो उसने किया। और तो इन सब लोगों को भी सैल्यूट करता है देश, और मैं चाहूँगा कि सब लोग इस बात को एक्नॉलेज करें कि Teachers ने भी काम किया है और समाज के और भी बहुत सारे तबके। और मैं एज इंडिविजुअल मैं हमेशा ही जिनकी सब तारीफ़ करते हैं उनकी तो होती रहती है, जिनकी नहीं होती मैं ज़रूर करता हूँ। जैसे जब पेड़ों की भी बात हुई थी तो आपको याद होगा कि हमने जो थर्ड जेंडर थे उनको भी बुला के उनको भी सम्मानित किया था कि पेड़ उनसे भी लगवाए थे। तो कभी किसी ने एक्नॉलेज ही नहीं किया कि वो लोग काम करते हैं, लोग तो हमेशा उनको एक हीन भावना से देखते हैं। इस तरह सरकारी टीचर को भी कई बार लोग ऐसा महसूस करते हैं कि ये कुछ नहीं करती, छुट्टियों में घर में बैठे हैं ये वो, लेकिन मैंने इनका डायनामिज्म देखा है। मैं पिछले कुछ साल से इन लोगों के साथ जुड़ा हूँ, तो जब मैंने देखा तो मेरा मुझे लगा कि मेरी ड्यूटी है कि मैं इसको एक्नॉलेज करवाऊँ लोगों से, और ख़ुद तो करूँ ही करूँ कि इन लोगों ने जो काम किया है।
सर, Corona kal के दौरान क्या आपके पास हॉस्पिटल में ऐसे केसेस भी आए हैं कि वो बताता है कि मैं प्रोफेशन से टीचर हूँ और लोगों की हेल्प करते हुए मुझे कोरोना हुआ है?
बिल्कुल ऐसे केसेस आए थे, और शुरू में क्योंकि हमारे यहाँ एडमिशन नहीं थी तो वो हम उनको सरकारी में रेफ़र किया है, पर ऐसे केसेस आए कि सडनली जी हम इस ड्यूटी पे थे, आज हमारे तो तबीयत ख़राब हो रही है, बुखार हो रहा है, ऐसे केसेस थे।
तो सर, जिस तरह से गवर्नमेंट के आदेश का उन्होंने पालन किया, जान जोखिम में डालकर लोगों की हेल्प की, तो आपको लगता है कहीं ना कहीं जो है उनका उनको इतना क्रेडिट नहीं दिया गया जितना दिया जाना चाहिए था?
हाँ, ये बात तो देखिए आप भी मीडिया से और मैंने भी नोट किया, ये बात तो है कि उनको क्रेडिट नहीं मिला है जो इन लोगों ने इतना काम किया है। रिस्क में शुरू में बीच में एक आध जगह मेंशन हुआ है, और लेकिन I feel कि इन लोगों को और सम्मान मिलना चाहिए and it should be acknowledged publicly by the various authorities. अभी क्या है कि लोग अपने आप को प्रोजेक्ट करने में लगे हैं, पॉलिटिशियन है बेचारे क्या करें, उनकी भी मजबूरी है, नहीं करेंगे। लेकिन जो actual hard ground level workers हैं, अपना दिल हमेशा उन्हीं के साथ रहा है।
अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको MCD स्कूल के Inspector से सुनवाएंगे कि उन्होंने लॉकडाउन के दौरान अपनी टीम के साथ व्यक्तिगत तौर पर अपनी फंडिंग से कैसे लोगों की मदद की।
Bhagat chandra हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट delhi का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor CM Bhagat द्वारा स्थापित Bhagat chandra हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। लॉकडाउन के दौरान देश के शिक्षकों ने न सिर्फ सरकार के आदेशों का पालन करते हुए स्कूलों में खाना व जरूरी सामान का वितरण किया, बल्कि व्यक्तिगत तौर पर भी लोगों की मदद की। कैसे, जरा देखिए।
व्यक्तिगत तौर पर मैंने पिछले तीन महीनों में जब से लॉकडाउन चल रहा था, उस पीरियड में ज़रूरतमंद लोगों को हमने घर पर जाकर उनको राशन दिया। इसमें हमने अपने साथियों की भी हेल्प ली और कुछ एनजीओ की भी हेल्प लेकर हम उनको घर तक जो है राशन दे के आए और कपड़े भी दिए। इस तरह का हमने जो है हेल्प की है उनकी, और मास्क, शील्ड और ग्लव्स, सैनिटाइज़र वगैरह ये भी हमने प्रोवाइड कराया उनको।
फंडिंग मतलब आपस में ही आपने कंट्रीब्यूट करके ही किया?
इसकी फंडिंग के लिए हमने आपस में अपने साथी थे, वो चार छः लोग उनसे मिले और कुछ जो है हमने एनजीओ की हेल्प ली।
लॉकडाउन के दौरान तमाम Corona warriors ने भारत माता की सेवा की। उन्होंने अपनी जान जोखिम में डालकर लोगों की मदद की, लेकिन हमें लगता है कि हर किसी को बराबर मान सम्मान मिलना चाहिए। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश विदेश की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए India Time 24 News. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।